अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें पश्राम नगर में श्रीमत भागवत कथा के दूसरे दिन तेजास्वी प्रवक्ता मिगला माधुरी जी शास्री ने प्रवचनों से सराबर किया उन्होंने कहा कि मुझे वैसे तो कई प्रदेशों में श्रीमत भागवत कथा करने का अवसर मिलता ही रहता है पर इस कथा में लोगों की भीड का यहां जमा होना सची अस्था है भागवत कथा एक धार में क्रंथ है अगर इस क्रंथ को सच्चे दिल से साथ दिन बैठकर श्रमार कर लिया जाए तो उस परिवार का तो जीवन धन्य हो जाता है जाल जाजे की उनिसमी पुन्तिती है हर साल इसी भाद की जाती है इसी समवे होती है सभी नगर भाई वैर मेटियों की सहयोग से उनकी इच्छा से हसाथ बढ़िया धूमदाव से मनाया जाता है इस साल भी 16 सितंबर कुटी साल भंडारा की योजन है और ये कथा की योजन हर साल इसी समय से 9 से 12 चलता है 9 तरीक से 15 तक टाइम इसका 3 से 6 का है सभी महाफरुसंत जो है 16 तरीको जहां दर्संत देंगे आप सभी नगर भासी भाई वन बेटिया सभी दर्संत पाओ आप कुफल फद्ल हो रहो खुसरो मगल मेर हो हरी है ये जो कथा भागवत कथा करवाई जा रही है शिरिवान बाबा जी कुर्द्याल दास जी की उन्नितिति उन्निस में पुनितिति के उपलक्ष में करवाई जा रही है श्री भागवत कता 8-16 तारी तक जो ये हो रही है और जो ये कता हो रही है ये श्री हरी हर दासीन आश्रम परम सनगर चोंक नजदीग रेलवे कलोनी पुठिंडा में हो रही है और हमारे गुरुजी के सनिध्या में ये भागवत कता हो रही है और ये तीन बजे से लेकर साड़े छे बज तक का इसका टाइम है समय है जो है और ये हमारे कथा ब्याजी है जो कुरक्षेत्र से आये हुए हैं और बड़ी अच्छी सी कथा करते हैं ये और सभी जितने भी यहाँ पे लोग आएं और सुने कथा को और पुन्ने के भागी बन कि अध्य कथा चल रही है कि अनौ अत्रीक नुचलो ईसी अरुस्वला नो मंदा रहा हुगा के कथा बोगी या अनगा अर जी बहुत ही सुन्दर कथा सुना है जो भी आहियों जिए अनुचकु आ लेसे जो का लिए और सुना लिए निया कुर्शेत्र तो आये बोगी बद अगर आपने हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें आपने हमारी चानल को सब्सक्राइब कर लोग्याव